हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। हम आज के वीडियो लेक्चर में इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बारे में थोड़ा सा देखेंगे और इनके फीचर्स को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो कौन-कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आज के वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे, आइए जान लेते हैं। पहली हम देखेंगे basic language, दूसरी fortran, तीसरी cobol, फोर्थ है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी में हम देखेंगे uses of C programming languages. देखिए, जो हम ये लैंग्वेजेस पढ़ेंगे ना, basic, fortran, cobol, ये सिर्फ हमारे नॉलेज के लिए इम्पॉर्टेंट है, यानी इसका थोड़ा सा नॉलेज हमको होना ज़रूरी है क्योंकि इसमें से कोई एक आध क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी थोड़ा इम्पॉर्टेंट है। और इसके बाद जो हम पढ़ने जा रहे हैं python programming, ये तो आप जान ही गए, इसके बारे में जानना तो हमको बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये सारी लैंग्वेजेस के बारे में आज हम जानते हैं, इनका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे और इनके कुछ फीचर्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले basic प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देख लेते हैं। इसमें हमने लिखा है इंट्रोड्यूस इन 1964। जो आपकी basic प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये 1964 में बनी थी। Then developed by J Kemeny and T Kurz. ठीक है, समझ ही गए आप कि जो basic लैंग्वेज है उसको जे केमनी एंड टी कुर्ज ने तैयार की थी या बनाई थी। Then ancestor of Visual Basic, Visual Basic के पूर्वज है, मीन्स जो basic प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये विजुअल basic के भी पहले आई थी, ठीक है। पहले basic आई थी, फिर बाद में विजुअल basic आई थी, यानी काफ़ी पुरानी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। आइए इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं कि basic प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्या-क्या खासियतें थी। पहली थी एजुकेशनल, आप एजुकेशन पर्पज से basic प्रोग्रामिंग का यूज कर सकते थे। नेक्स्ट आती है इंटरैक्टिव, जो basic प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी ये काफ़ी इंटरैक्टिव थी। Then simple syntax, simple syntax से यहाँ पे क्या मतलब है, सबसे पहले सिंटैक्स के बारे में जान लीजिए। प्रीवियस वीडियो में भी मैंने बताया था सिंटैक्स यानी प्रोग्राम लिखने का तरीका। जैसे कि हमारी इंग्लिश लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज है, इनको लिखने का, इनको बोलने का एक तरीका है, एक फॉर्मेट है। इसी प्रकार प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को लिखने का भी एक फॉर्मेट होता है, एक तरीका होता है, और उसी तरीके को फॉलो करते हुए हमें कंप्यूटर की कोडिंग या कंप्यूटर का प्रोग्राम लिखना होता है। तो प्रोग्राम लिखने का वही फॉर्मेट सिंटैक्स कहलाता है, ठीक है। तो basic प्रोग्राम लिखने का जो सिंटैक्स था, जो प्रोग्राम लिखने का तरीका था, वो काफ़ी सिंपल था। आगे बढ़ते हैं तो आता है limited data structure. Data structure से आप क्या समझते हैं? देखिए, ये वाली बात तो आप भली बातें समझते होंगे कि कंप्यूटर में जो वर्क है वो पूरा डेटा के ऊपर होता है, ठीक है। यानी कंप्यूटर में डेटा स्टोर होता है, डेटा के ऊपर प्रोसेसिंग की जाती है और प्रोसेसिंग करने के बाद ही हमें आउटपुट मिलता है।
तो जो डेटा हम सिस्टम को देते हैं, कंप्यूटर को देते हैं, वो डेटा कंप्यूटर के अंदर किसी ना किसी स्ट्रक्चर में जाके सेट होता है, ठीक है। जैसे कि नंबर है तो नंबर टाइप का जो स्ट्रक्चर होगा उसमें नंबर जाके सेट होंगे। कोई कैरेक्टर टाइप का डाटा है तो वो कैरेक्टर टाइप का जो स्ट्रक्चर होगा उसमें वहाँ पे जाके आपका कैरेक्टर डाटा सेट हो जाएगा। इस तरीके से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कुछ डाटा स्ट्रक्चर डेवलप किए जाते हैं और उस डाटा स्ट्रक्चर में ही हमारा डाटा जाके सेट होता है, ठीक है। तो basic language जब थी तब उसमें डाटा स्ट्रक्चर था लेकिन लिमिटेड था, यानी एक बड़ा डाटा स्ट्रक्चर इस टाइम की प्रोग्रामिंग में नहीं मिलता था। आगे बढ़ते हैं, तब हम बात कर लेते हैं fortran की। Fortran introduce in 1954-57 by J Backus. Okay, समझ में आ गया कि जो आपकी fortran है वो नाइन, 1954 से 57 के बीच में इंट्रोड्यूस हुई थी और इसको जे बैकस ने तैयार किया था। इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं। तो पहला फीचर्स आता है इसका वर्क्स ऑन न्यूमेरिक कंप्यूटिंग। जो आपकी fortran language है ये न्यूमेरिक कंप्यूटिंग के लिए वर्क करती थी, यानी कि इसमें आप आसानी से कैलकुलेशंस के प्रोग्राम बना सकते थे। ये कैलकुलेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती थी उस समय। नेक्स्ट इसका फीचर था सेपरेट कंपाइलेशन। यहाँ पे सबसे पहले जानिए कंपाइलेशन का क्या अर्थ है। देखिए fortran जो है वो एक हाई लेवल लैंग्वेज है और इसके पहले के जो वीडियोस हैं उसमें आप हाई लेवल लैंग्वेज के बारे में पढ़ चुके हैं कि जो हाई लेवल लैंग्वेज है वो प्रोग्रामर के लिए तो बहुत सरल होती है, यानी प्रोग्रामर उसको बहुत अच्छे से समझ सकता है, लेकिन कंप्यूटर हाई लेवल लैंग्वेज को नहीं समझता। कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ मशीन लैंग्वेज या बाइनरी लैंग्वेज या ऑब्जेक्ट कोड को ही समझता है, ठीक है। तो अब क्या किया जाए कि हमारी लैंग्वेज को कंप्यूटर समझ सके, तो क्या किया जाता है, जब भी हम कोई हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखते हैं तो एक कंपाइलर नाम का सॉफ्टवेयर का हम यूज़ करते हैं। कंपाइलर यूज़र के द्वारा लिखे हुए हाई लेवल लैंग्वेज के कोड को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये जो कन्वर्सन की प्रोसेस है यही कहलाती है आपकी कंपाइलेशन, और ये प्रोसेस की जाती है कंपाइलर सॉफ्टवेयर की मदद से। तो fortran में जो हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखता था यूजर, उसको कंपाइलर की मदद से मशीन की भाषा में कन्वर्ट किया जाता था। अब यहाँ पे सेपरेट क्यों लिखा है? सेपरेट से ये मतलब है यहाँ पे कि जो fortran प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी उसमें यदि आपका प्रोग्राम काफ़ी बड़ा है, यानी मान लीजिए करीबन 300 या 400 लाइन से अधिक है, तो fortran प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इतनी कैपेबल नहीं थी कि वो आपके 300-400 से अधिक लाइनों के प्रोग्राम को एक साथ कंपाइल कर सके।
ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल 900 लाइनों का प्रोग्राम है तो क्या होगा, जो कंपाइलर है यानी fortran का जो कंपाइलर है वो पहले 300 लाइन के सोर्स कोड को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा, फिर बाकी के 300 लाइन के तीन सौ लाइन के कोड को मशीन की भाषा में कन्वर्ट करेगा, फिर 300 लाइन के कोड को कन्वर्ट करेगा, यानी सेपरेट कर देगा तीन तीन सौ की लाइन में। Okay, so Fortran programming language में यदि प्रोग्राम काफ़ी बड़ा होता था तो उसको तीन तीन सौ लाइन में सेपरेट किया जाता था और सेपरेट करने के बाद कंपाइल किया जाता था। Okay, so I hope separate compilation का अर्थ आप यहाँ पे समझ गए होंगे। ठीक, अब जैसे मैंने 300 बताया तो ऐसा नहीं है 300 ही है, मतलब जो fortran का जो कंपाइलर था वो 300 से 400 लाइनों के बीच में ही काम कर पाता था, इससे अधिक लाइनों पे वो एक साथ कार्य नहीं कर पाता था। आगे बढ़ते हैं तो हमने लिखा है sharing of data among models by a global environment. वैश्विक वातावरण के माध्यम से मॉडल के बीच डाटा साझा करना। जो fortran प्रोग्रामिंग में लिखे हुए प्रोग्राम होते थे या इसके जो डाटा होते थे, उन डाटा मॉडल्स को हम ग्लोबल एनवायरनमेंट में ट्रांसफ़र कर सकते थे, यानी ग्लोबल एनवायरनमेंट में शेयर कर सकते थे। ओके, सो ऐसा नहीं है कि हमने बनाया प्रोग्राम तो हमारे तक ही सीमित रहेगा, हम अपने प्रोग्राम को एक ग्लोबल एनवायरनमेंट में शेयर कर सकते हैं। Next, still in existence today, mostly in science academia circle. आज भी अस्तित्व में है, ज़्यादातर विज्ञान शिक्षा मंडल में। ओके, सो आपको लास्ट लाइन समझ में आएगी होगी। जो fortran है इसका अस्तित्व आज भी है, आज भी इसको साइंस के क्षेत्र में यूज़ किया जाता है, यानी साइंटिस्ट इसका यूज़ करते हैं, और एकेडमिया यानी शिक्षा के क्षेत्र में आज भी fortran का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं cobol प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। इंट्रोड्यूस इन 1960, समझ ही गए आप कि जो cobol प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो 1960 में इंट्रोड्यूस की गई थी। नेक्स्ट cobol प्रोग्रामिंग के फीचर देख लेते हैं। तो इसमें लिखा है use in business data processing, Hindi में हमने लिखा है वेबसाइट डेटा प्रोसेसिंग में उपयोग, यानी जो बिजनेस में डाटा को प्रोसेस करने के लिए हम cobol लैंग्वेज का यूज करते थे। देन आता है स्ट्रक्चर रिकॉर्ड्स। ठीक है, अब इसको आप यहीं से समझ जाइए कि जो cobol है वो बिजनेस में यूज होता था। अब जो बिजनेस है उसमें तो हमेशा हमेशा रिकॉर्ड बनते ही है व्यवसाय का, यानी कितना लेन देन हुआ है, कितना मुनाफा हुआ है, कितना घाटा हुआ है, तो एक रिकॉर्ड तो तैयार होता ही है। ठीक है, सो cobol लैंग्वेज में आप स्ट्रक्चर यानी रिकॉर्ड्स को तैयार कर सकते थे। थर्ड आता है फाइल्स। आप cobol लैंग्वेज में अपनी फाइल्स को तैयार कर सकते थे, यानी डिजिटल फाइल्स को आप तैयार कर सकते थे। अब आता है हमारा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है।
इसमें हमने लिखा है developed by Dennis Ritchie in 1972। जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी है इसको डेनिस रिची ने डेवलप किया था और कब डेवलप किया था? 1972। और इसको डेवलप किया गया था बेल लेबोरेटरी में। नेक्स्ट लाइन आती है, features were derived from an earlier language called B, basic combined programming language. Hindi में हमने लिखा है सुविधाओं को बी यानी basic कंबाइंड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नामक पहले की भाषा से लिया गया था। देखिए, जब आपकी c language आई, c language आने से पहले एक लैंग्वेज चलती थी और उस लैंग्वेज का नाम था बी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है। और बी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का देखा जाए बेसिकली तो पूरा नाम था बी सी पी एल, ठीक है। बी का अर्थ है basic, जो कि हमने यहाँ पे लिखा है basic, सी का मतलब है कंबाइंड और P L means programming language. यानी सी से पहले एक बी सी पी एल लैंग्वेज चलती थी जिसको हम साधारणतः बी भाषा के नाम से भी जानते थे, ठीक है। जो c language तैयार हुई वो बी लैंग्वेज के फीचर्स को लेकर ही तैयार हुई, यानी बी लैंग्वेज में जो फीचर्स थे उन्हीं फीचर्स को लेकर उन्हें एडवांस किया गया और एडवांस करने के बाद c language को तैयार किया गया। यानी जो c language की जर्नी है वो बेसिकली बी सी पी एल है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो हमने लिखा invented for implementing Unix OS. OS का यहाँ पे मतलब है ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए, जो आपकी c language बनी थी बेसिकली वो बनी थी आपके एक यूनिक्स नाम के ऑपरेटिंग सिस्टम को निर्माण करने के लिए। यानी c language का जो निर्माण है वो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करने के लिए किया गया था। आगे बढ़ते हैं तब यहाँ पे c language के कुछ फीचर्स देख लेते हैं। पहला फीचर है इसका रिलायबिलिटी। जो आपकी c language है ये विश्वसनीय है। दूसरी होती है पोर्टेबिलिटी। पोर्टेबिलिटी का अर्थ होता है किसी भी सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, इसको हम बोलते हैं पोर्टेबिलिटी है, ठीक है। यानी सी प्रोग्रामिंग का जो कोड है वो पोर्टेबल है, यानी आप एक मशीन में बनाने के बाद अपनी पेन ड्राइव या किसी भी किसी भी स्टोरेज डिवाइस के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। यानी आपने किसी एक कंप्यूटर पे सी का कोड लिखा है तो आप उसको पेन ड्राइव की मदद से किसी अन्य कंप्यूटर पे ले जा सकते हैं और उसको पेस्ट कर सकते हैं। आपका c language आराम से मूव हो जाएगा। बस शर्त इतनी आती है कि जिस कंप्यूटर पे आप कोड ले जा रहे हो उस कंप्यूटर पे सी का कंपाइलर होना चाहिए, तभी वो कोड उस पर वर्क करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे कंप्यूटर की डिपेंडेंसी नहीं है, सॉफ्टवेयर की डिपेंडेंसी है, ठीक है। तो एक मशीन पे लिखा हुआ प्रोग्राम दूसरी मशीन को सपोर्ट करता है, बस शर्त है कि दूसरी मशीन पे भी सी कंपाइलर होना चाहिए। तो इसी को हम क्या बोल रहे हैं, पोर्टेबिलिटी। सो c language आपकी कैसी है, पोर्टेबल लैंग्वेज है, ठीक है, इसमें पोर्टेबिलिटी है।
नेक्स्ट आता है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब होता है लचीला होना या लचीलापन होना, यानी c language ऐसी लैंग्वेज है जिसको बनाते टाइम यदि आपसे कोई गलती हो जाए तो आप आसानी से उस गलती को सॉल्व कर सकते हो, है ना। काफ़ी फ्लेक्सिबल होती है c language. देन इंटरेक्टिव, जो c language है वो काफ़ी इंटरेक्टिव होती है, यानी जो सी प्रोग्रामिंग का जो कंपाइलर है वो यूजर से इंटरेक्ट करता रहता है। इंटरेक्ट से मतलब है जैसे कि कोई गलती हो गई, जैसे कि प्रोग्रामर से कोई गलती हो गई, तो जो c language का जो कंपाइलर है वो बता देगा कि आपने यहाँ यहाँ गलती करी, इस लाइन पे गलती करी, आपने ये गलती करी है, ठीक है। तो यूज प्रोग्रामर के लिए कितना सरल हो गया ना कि उसको गलती पता चल गई तो उसने गलती रिमूव भी कर दी। तो इंटरेक्टिव होती है C language. Then modularity, C language में मॉड्यूलरिटी होती है, यानी आप मॉडल्स में अपने प्रोग्राम को डेवलप कर सकते हो, यानी यदि प्रोग्राम काफ़ी बड़ा है उसको छोटे-छोटे मॉडल में डेवलप कर सकते हो। सो जो आपकी सी प्रोग्रामिंग है ये मॉड्यूलरिटी का फीचर प्रोवाइड करती है। देन आता है एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस। जो आपकी c language है ये काफ़ी एफिशिएंट होती है, यानी दक्षतापूर्ण होती है और इफेक्टिव यानी प्रभावशाली भी होती है। अब आते हैं हम यूसेस ऑफ c language. जानते हैं c language के क्या-क्या यूज है, यानी कहाँ कहाँ c language का यूज किया जाता है। पहला आता है डेटाबेस सिस्टम। देखिए आज के ज़माने में आप सभी जानते हैं कि डेटाबेस सिस्टम की कितनी आवश्यकता है, ठीक है। जैसे कि आप एग्जाम्पल ही ले लीजिए कि हम सबके आधार कार्ड बने, तो जो हमारा आधार कार्ड बना है इसका कहीं ना कहीं डेटा सेव हुआ होगा ना। तो जो डेटा सेव होता है बेसिकली हर कहीं सेव नहीं हो जाता, किसी भी प्रकार के डेटा को सेव करने के लिए एक डेटाबेस सिस्टम का निर्माण किया जाता है और उसी डेटाबेस सिस्टम के अंदर हमारा डेटा जाके क्या होता है, सेव होता है। अब आजकल हर जगह डेटा हमारा सेव होता है, ठीक है। जैसे आप ऑनलाइन पेमेंट के लिए से फ़ोन पे चला रहे हैं, पेटीएम चला रहे हैं, उसमें भी तो आप अपनी इन्फॉर्मेशन को स्टोर करते हैं ना, तो जो इन्फॉर्मेशन है वो भी कहीं ना कहीं जाके सेव होती होगी ना, तो वो कहाँ सेव होती है, डेटाबेस सिस्टम में। तो इस तरीके के जो डेटाबेस सिस्टम बनाए जाते हैं वो c language की मदद से बनाए जाते हैं। दूसरा आता है ग्राफिक्स पैकेज। कई सारी चीज़ें जो आपने आजकल देखी होंगी ग्राफिकली होती है, तो, तो ग्राफिक्स को परफॉर्म करने वाले जो सॉफ्टवेयर है वो c language की मदद से बनते हैं। देन ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलपमेंट, जो आपका c language है वो ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करने के लिए यूज में लिया जाता है। देन आता है आपका वर्ड प्रोसेसर। आपने ये एम एस ऑफिस, आपने ये M S office, M S Word, ये इन सॉफ्टवेयर के नाम सुने होंगे। तो ये जो सॉफ्टवेयर है बेसिकली ये भी c language का यूज़ करके बनते हैं, ठीक है। तो आपका जो ऑफिस का सॉफ्ट यानी जो आपका वर्ड का सॉफ्टवेयर है वो c language का यूज़ करके बनाया हुआ है। आपकी जो स्प्रेडशीट है यानी आप जो आप एक्सेल पे काम करते हो वो भी c language की मदद से बना हुआ है। नेक्स्ट आता है नेटवर्क ड्राइवर्स।
आज के ज़माने में तो आप सभी जानते हो कि नेटवर्किंग की कितनी आवश्यकता है। आपका जो फ़ोन है जिसमें इंटरनेट चल रहा है, ये भी बेसिकली एक नेटवर्क का ही उदाहरण है। यानी आपका फ़ोन सर्वर से क्या है, कनेक्ट हो रहा है, तभी तो आपके फ़ोन में नेट चल रहा है, है ना। यानी सर्वर से डेटा आपके फ़ोन में आ रहा है, यानी आपका फ़ोन कहीं ना कहीं नेटवर्क से कनेक्टेड है, ठीक है। तो नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए नेटवर्क ड्राइवर सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। तो network driver software C language की मदद से ही तैयार किए जाते हैं। नेक्स्ट आता है इंटरप्रेटर, कंपाइलर एंड असेंबलर। देखिए, ये जो आपका इंटरप्रेटर है, कंपाइलर और असेंबलर है, ये बेसिकली आपके यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहलाते हैं और इनका उपयोग किया जाता है हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे हुए सोर्स कोड को मशीन की भाषा में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। तो ये जो आपके ट्रांसलेटर सॉफ्टवेयर हैं, जिनको हमने नाम दिया इंटरप्रेटर, कंपाइलर और असेंबलर, ये तीनों ट्रांसलेट सॉफ्टवेयर c language की मदद से ही बनाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं python programming की। हमने यहाँ पे लिखा है Python is an interpreted general purpose programming language. जो आपकी python है वो एक इंटरप्रेट की गई सामान्य प्रयोजन प्रोग्रामिंग भाषा है। हमने यहाँ पे इंटरप्रेटेड क्यों बोला है? देखिए, जो भी आपका python का प्रोग्राम है वो इंटरप्रेट होने के बाद ही वर्क करता है। अब इंटरप्रेट से क्या मतलब है? देखिए, जब हम हाई लेवल लैंग्वेज का यूज़ करते हैं तो उसमें एक ट्रांसलेट करने वाला सॉफ्टवेयर होता है, इसको हम इंटरप्रेटर कहते हैं, ठीक है। ये इंटरप्रेटर क्या करता है, सोर्स कोड को मशीन की भाषा में कन्वर्ट करता है। यानी ह्यूमन, यानी हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्रामर जो सोर्स कोड लिखेगा उसको मशीन की भाषा में कन्वर्ट किया जाएगा। किसकी मदद से? इंटरप्रेटर की मदद से, ठीक है। तो जो python में आप कोड लिखोगे वो बेसिकली आप लिखोगे हाई लेवल लैंग्वेज में। अब वो वाला कोड कंप्यूटर कब रन करेगा? जब इंटरप्रेटर उस कोड को मशीन की भाषा में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। सो python का कोड इंटरप्रेट होने के बाद ही वर्क करता है, इसलिए हमने बोला python इज इंटरप्रेटेड. फिर हमने लिखा जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी जो python है ये जनरल पर्पस यानी सामान्य पर्पस से यूज की, की जाने वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। देखिए, बेसिकली जो आपकी लैंग्वेज होती है हाई लेवल, ये जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस होती है। स्पेशल पर्पस से मतलब हो जाता है कि ऐसी लैंग्वेज जो कि साइंटिस्ट यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो साइंटिस्ट यूज़ कर रहे हैं या कोई इंजीनियर यूज़ कर रहे हैं तो वो स्पेशल पर्पस हो जाता है। यानी कई सारी ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती हैं जिनका यूज़ साइंटिस्ट करते हैं, जिनका यूज़ कुछ स्पेशल इंजीनियर्स करते हैं, ठीक है। तो ये तो जनरल पर्पस है, हम लोग यूज़ करेंगे, है ना, हम किसी विशेष प्रयोजन से इसका यूज़ नहीं करेंगे, इसका यूज़ करेंगे हम नॉर्मल सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, कोई साइंटिस्ट, कोई साइंटिफिक वर्क करने के लिए हम इसका यूज़ नहीं करेंगे। हाँ, इससे साइंटिफिक वर्क हो सकता है, लेकिन इसमें कुछ उसके लिए स्पेशल फीचर्स आते हैं जो कि आगे चल के आप पढ़ोगे नमपाई।
ठीक है, तो आपका जो नॉर्मल python है वो तो एक जनरल पर्पस से, इसको हम जनरल पर्पस से यूज़ कर सकते हैं, यानी हम साधारण साधारण या सामान्य सॉफ्टवेयर, सामान्य प्रोग्राम इससे बना सकते हैं। ठीक है, तो हमने लिखा है python इज एन इंटरप्रेटेड, यानी जो python है वो इंटरप्रेट की गई जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग language है, यानी सामान्य प्रयोजन प्रोग्रामिंग भाषा है। फिर हमने लिखा है created by Guido van Rossum and officially released on February 20, 1991। जो python programming है ये गीडो वैन रोसम के द्वारा बनाई गई थी और ऑफिशियली इसको 20 फरवरी 1991 में रिलीज कर दिया गया था। नेक्स्ट हमने लिखा है Python was conceived in the late 1980s as a successor to the ABC language. Hindi में भी हमने लिखा है python की कल्पना 1980 के दशक के अंत में एबीसी भाषा के उत्तराधिकारी के रूप में की गई थी। ठीक है, देखिए नाइनटीन एटीज़ से नाइनटीन एटीज़ के दशक में या मतलब उसके पहले से एक एबीसी नाम की लैंग्वेज चल रही थी। ठीक है, उस एबीसी लैंग्वेज को विस्तार करने के लिए ही python language का निर्माण किया गया था, यानी उस समय कल्पना की गई थी और कल्पना करके 1991 में इसका निर्माण कर दिया गया था। ठीक है, तो हमने यहाँ पे लिखा है python की कल्पना कब हुई थी, 1980 के दशक के अंत में। आगे बढ़ते हैं तो हमने लिखा है Python 2.0 released in 2000 and Python 3.0 released in 2008। जो python 2.0 वर्जन है ये 2000 में रिलीज हो गया था और जो python का 3.0 वर्जन है ये 2008 में रिलीज कर दिया गया था। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे कुछ विशेष प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के इंट्रोडक्शन और उनके कुछ फीचर्स। ठीक है, इसमें आप c language और python language के पॉइंट्स को अच्छे से नोट कर लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का वीडियो लेक्चर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Bye bye.